नव वर्ष पर क्या संदेश, क्या शुभकामनाएं सर?
नववर्ष पर मैं आ, समस्त दर्शकों से आ, को ये संदेश देना चाहूँगा कि आ, पिछले दो वर्षों से आ, भारत ने कोरोना नामक एक अभूतपूर्व संकट को झेला और बड़े साहसपूर्ण तरीके से आ, इस संकट से हम लोग बाहर निकले। और आश्चर्य की बात यह है कि आज सारे विश्व की अर्थव्यवस्था ध्वस्त हो चुकी हैं, किंतु भारत की अर्थव्यवस्था फिर से उतनी ही गति से दौड़ने लगी है। मैं assistant commissioner GST Noida doctor श्याम सुंदर पाठक, मैं आपको एक छोटा सा आंकड़ा देता हूँ। जैसे पिछले महीने हमारा जो जीएसटी कलेक्शन था वो अब तक का सेकंड हाईएस्ट था, और जब इसी वर्ष मार्च में जब कोरोना गया, अप्रैल में हमारा जीएसटी कलेक्शन जो है वो हाईएस्ट था। कहने का अर्थ क्या है कि हमने कितनी बखूबी इस संकट को से हम निपटे। हमारे देश के इसके लिए प्रत्येक नागरिक, प्रत्येक व्यापारी, सभी लोग इसके लिए जो है वो बधाई के पात्र हैं। तो जो सबसे महत्वपूर्ण संदेश देना चाहूँगा कि हम सबको किसी भी कीमत पर उस ऊर्जा को, उस आशा को, उस विश्वास को नहीं खोना है कि हम बड़े से बड़े संकट को झेल सकते हैं। ओमिक्रॉन नामक जो ये नया संकट फिर से लोगों के सामने आ रहा है, हमें बिल्कुल भी इसके लिए घबराने की आवश्यकता नहीं है। हम अपनी जो भारतीय संस्कृति है उसका पालन करते रहें, जो भी आ, नियम सरकार के द्वारा बताए जा रहे हैं उनका पालन करते रहें, तो किसी भी संकट से हम जो है वो आसानी से जीत सकते हैं।
क्षेत्रवासियों को क्या शुभकामना देंगे?
क्षेत्रवासियों को मैं यही संदेश देना चाहूँगा कि आ, सरकार ने आ, जो गाइडलाइन की अपेक्षा प्रत्येक नागरिक से की है उसका स्वेच्छा से पालन करें, क्योंकि ये सिर्फ सरकार का कार्य नहीं है बल्कि हम सब की व्यक्तिगत जिम्मेदारी है कि ओमिक्रॉन को फैलने से बचाएं और अपने कार्य को निर्धारित तरीके से करते रहें। इसका मतलब ये भी नहीं कि अपने काम से हमको डर के पीछे हट जाना है। जैसा कि आ, हम लोग दो साल से इसको झेल रहे हैं, देख रहे हैं, तो अब ये मानकर चलिए कि हमको इसी के साथ जीना है। अभी कभी अल्फ़ा, कभी डेल्टा, कभी ओमिक्रॉन, कभी कुछ और नाम धारण करता रहता है, करता रहेगा। हमको इसी के साथ जीने की आदत डालनी है। बस क्या करना है कि जो भी सरकार की गाइडलाइन है उनका पालन करना है, एक नियमित दिनचर्या का पालन करना है, अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना है और जो भारतीय संस्कृति की जो विशेषताएं हैं उनका पालन करते रहना है, क्योंकि हमारी संस्कृति जो है वो केवल एक आध्यात्मिक संस्कृति नहीं है बल्कि वैज्ञानिक संस्कृति भी है। आज आप देखिए कि आज सारी दुनिया जो है वो इसी हल्दी के दूध को जो है वो महंगे महंगे रूप में खरीद रही है। आज सारी दुनिया में दूध के साथ हल, हल्दी डालकर पिया जा रहा है। ये सब हमारी ही तो संस्कृति है जो विभिन्न मसालों के माध्यम से, विभिन्न औषधियों के माध्यम से हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती है। तो अपनी संस्कृति का पालन करिए, सरकार की गाइडलाइन का पालन करते रहिए और हम अपनी आशा को, अपने विश्वास को बनाए रखिए। हम प्रत्येक संकट से जीत सकते हैं और जीतेंगे।